Hi everyone, this is Pooja and we are here to discuss about qualitative and quantitative inorganic analysis. Okay, BSc second year का बेसिकली ये चैप्टर है, सिक्स्थ चैप्टर आई थिंक सो। जितने भी के यू के के एक पैटर्न है हमारे पास, के यू के का पैटर्न है, एम डी यू का पैटर्न है हमारे पास, उसके अकॉर्डिंग ये चैप्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस चैप्टर की सबसे ज़्यादा यूटिलिटी ये है कि इसका practical यूज़ है। जितने भी बीएससी सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनके ये प्रैक्टिकल्स में भी आता है क्वालिटेटिव एंड Quantitative Analysis। ये इनऑर्गेनिक का पार्ट है। बेसिकली इनऑर्गेनिक में आप आयंस को डिटेक्ट करते हो, आपको क्या दिया जाता है, एक सैंपल प्रोवाइड किया जाता है, उस सैंपल में आपको नंबर ऑफ आयंस, कौन से टाइप्स के आयंस है वो आपको यहाँ पर निकालने हैं। तो basically this is part of your analytical chemistry. Okay, तो हम इसको बेसिकली जो Qualitative and Quantitative Analysis हमारे पास है, इसको बेसिकली हम एनालिटिकल केमिस्ट्री में पढ़ते हैं। ओके, तो जो हमारे पास एनालिटिकल केमिस्ट्री है that is a part of chemistry where we discuss about experimental techniques. हम क्या करते हैं, एक्सपेरिमेंटल जितने भी हमारे टेक्निक्स होती है उनका हम इस्तेमाल करते हैं to find out your sample ions. Okay, आपको क्या दिया जाएगा, एक सैंपल प्रोवाइड किया जाएगा, उस सैंपल में क्या-क्या प्रेजेंट है, कौन से आयंस प्रेजेंट है और किस टाइप का मटेरियल है, किस टाइप के मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, उस सैंपल में से उन चीज़ों को निकालना बाय एक्सपेरिमेंटल मेथड्स। आप एक्सपेरिमेंट करेंगे लैब्स में जाकर, केमिस्ट्री लैब्स में जाकर, उसमें केमिस्ट्री में एक्सपेरिमेंट करके आप आयंस निकालेंगे तो उसको बोलते हैं एनालिटिकल केमिस्ट्री। तो this is specifically a part of analytical chemistry. Okay, यहाँ पर आप एक्सपेरिमेंट करेंगे, एक्सपेरिमेंटल टेक्निक्स लगाएँगे, रिजल्ट्स निकालेंगे, रिजल्ट्स में कौन से आयंस आते हैं, फिर यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी है, बहुत सारे स्पेक्ट्रोस्कोपी से आप आयंस का फाइंड आउट करेंगे। अब जो हमारे पास एनालिटिकल केमिस्ट्री है इसमें हम दो चीज़ों को पढ़ेंगे। ओके, तो इस एनालिटिकल केमिस्ट्री के फर्दर हमारे पास टू पार्ट्स हैं, दैट इज़ Qualitative Analysis। तो इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे, Qualitative Analysis हम पढ़ेंगे, Qualitative Analysis क्या होता है, और एक हमारे पास होगा that will be Quantitative Analysis, दूसरा क्या होगा, Quantitative Analysis। ओके, तो ये दो एनालिसिस हम करेंगे। तो एनालिटिकल केमिस्ट्री में बेसिकली दो पढ़े जाते हैं, क्वालिटेटिव यानी क्वालिटी निकालने, किस टाइप के आयंस है, आयरन है, कॉपर है, निकल है, कौन से आयंस प्रेजेंट है, वो हमारे पास हो जाएगी Qualitative Analysis हो जाएगी, कितने पॉजिटिव में है। ओके, तो ये सब निकालना हमारा किस में आ जाएगा, क्वालिटेटिव, यानी क्वालिटी आपको निकालनी है, कौन सा टाइप्स के आयंस आपके सैंपल में प्रेजेंट हैं। ओके, Quantitative में आपको क्या करना है, अमाउंट फाइंड आउट करनी है, कितने अमाउंट में वो रेडिकल्स आपके पास प्रेजेंट हैं, कितने कंसंट्रेशन में प्रेजेंट, 90% है, 80% है, 70%, कितने परसेंटेज में वो आयंस प्रेजेंट हैं, तो वो जो परसेंटेज निकालना होता है वो आएगा Quantitative Analysis में। तो इस तरह से आपको टू टाइप्स की एनालिसिस करनी है, Qualitative and Quantitative, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। ओके।
अब हम इसमें पढ़ेंगे Quantitative Analysis. ओके, तो जो Quantitative Analysis है उसमें हमें क्या पढ़ना है, तो बेसिकली क्वालिटेटिव सबसे पहले होती क्या है एनालिसिस। तो क्वालिटी में मैंने बताया कि आपको क्या करना है, टाइप ऑफ आयंस निकालने हैं। आपको क्या करना है, टाइप ऑफ आयंस आपको इसमें फाइंड आउट करने हैं। आपके एसिड रेडिकल प्रेजेंट है उसमें, एसिडिक रेडिकल प्रेजेंट है सैंपल में आपके, या फिर आपके बेसिक रेडिकल प्रेजेंट हैं, तो वो सब चीज़ों को फाइंड आउट करना ही हमारे पास क्या होता है, Quantitative Analysis। मींस आपको क्वालिटी निकालनी। क्वालिटी का मींस जो है, आप जो शॉप्स पे जाते हैं उसमें क्या करते हैं, आप क्वालिटी पूछते हैं कौन सी अच्छी क्वालिटी का है, तो वो आपको यहाँ पर तरीका नहीं लगाना है। This is chemistry. तो केमिस्ट्री में आपको यहाँ पर क्या करना है, क्वालिटी में आपको नॉर्मल टाइप्स देखनी है, कौन से टाइप्स के आयंस प्रेजेंट है। तो this will be your Qualitative. आपको जस्ट सिंपल बोल रही हूँ मैं, सिर्फ आयंस देखिए कि आपको जो सैंपल दिया गया है, आपको जो सैंपल दिया जाएगा, लैब अटेंडेंट जो आपको सैंपल देगा उसमें जो आयंस प्रेजेंट होंगे मिक्स करके देगा, वो आपको क्या देगा, एक मिक्सचर देगा। तो उस मिक्सचर में आपको सिर्फ ये देखना है कि कौन से टाइप के आयंस हैं, एसिड हैं या बेसिक रेडिकल है। ये भी मैं आपको बता देती हूँ कि कौन से रेडिकल्स हो सकते हैं, कौन कौन से टाइप्स के हमारे पास रेडिकल्स होते हैं, एसिड वालों को कौन से को बोलते हैं और बेस वाले कौन से होते हैं हमारे पास। ओके, तो ये हो गई हमारी क्वालिटेटिव। तो अब इसमें मैं बता देती हूँ, हमारे पास दो टाइप के आयन होते हैं, ए टाइप के होते हैं हमारे पास, बी टाइप के होते हैं। एक हमारे पास होते हैं एसिडिक रेडिकल होते हैं, एक हमारे पास क्या होते हैं, एसिडिक रेडिकल्स हमारे पास होते हैं। दूसरे हमारे पास होते हैं बेसिक रेडिकल हमारे पास होते हैं। दूसरे कौन से होते हैं हमारे पास, बेसिक रेडिकल हमारे पास होते हैं। तो जो आपके पास एसिडिक रेडिकल्स हैं वो हम बोलते हैं एनायंस को। जो भी आपको सैंपल दिया जाएगा उसमें आपके पास क्या होगा, एक सोल्ट होगा, उस सोल्ट में क्या होता है, एक एनायनिक पार्ट होता है, एक कैटायनिक पार्ट। जैसे आपका सोडियम क्लोराइड क्या है, एक सोल्ट हमारे पास है। सोडियम क्लोराइड क्या है हमारे पास, हमने एक सोल्ट ले लिया, that is sodium chloride. Example ले रही हूँ मैं यहाँ पे, क्या ले रही हूँ, एग्जाम्पल। तो सोडियम सॉल्ट हमने ले लिया है। सोडियम सॉल्ट में क्या है, एक आपके पास पॉजिटिव है और एक आपके पास नेगेटिव है। तो जो आपका नेगेटिव पार्ट है, जो आपका सैंपल है, सॉल्ट आपका जो है, उस सॉल्ट का जो आपके पास नेगेटिव पार्ट है वो क्या होगा आपका एनायन। एनायंस पे नेगेटिव चार्ज होता है, तो एनायंस जो होते हैं वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं। तो एसिडिक रेडिकल्स को भी हम क्या बोलते हैं, एनायंस बोलते हैं। ओके, ये बात आपकी क्लियर है, इनको हम एनायंस बोलते हैं। दूसरी बात, जो हमारे बेसिक रेडिकल्स होते हैं, बेसिक रेडिकल्स जो हैं वो क्या बच गए हमारे कैटायंस, क्योंकि एसिडिक जो हो गए हैं वो हमारे एनायन हो गए। तो ये वाली बात क्लियर हो गई। यहाँ पर क्या क्लियर हो गई है कि ए से ए आपने याद रखना है कि ए से एसिडिक और ए से एनायंस। तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। अगर आपको बोला जाए आप एसिडिक रेडिकल्स निकाल लिए तो आपको सोल्ट का नेगेटिव पार्ट निकालना है, यानी ए से एसिडिक और ए से एनायंस। तो आपको एनायंस निकालने हैं, आपके सैंपल में कितने टाइप्स के एनायंस हैं, कौन से आयंस हैं, ठीक है। जो बेसिक आपको बोला जाता है बेसिक रेडिकल्स निकाले, बेसिक रेडिकल्स का मीन्स कि आपको कैटायंस पार्ट निकालना है, यानी cationic part of your salt, cationic part of your sample आपको फाइंड आउट करना है। यानी जैसे इस सॉल्ट में क्या है, सोडियम पॉजिटिव जो है वो आपका कटायन है, तो सोडियम पॉजिटिव आपका क्या हो जाएगा बेसिक रेडिकल, और सी एल नेगेटिव आपका क्या हो जाएगा एसिडिक रेडिकल तो इस तरह से आप इन सॉल्ट्स में से एसिडिक और बेसिक रेडिकल आप निकालेंगे और this will be your qualitative analysis okay अब देखो, आपके पास है Quantitative Analysis जैसे हम प्रीवियस लेक्चर में कंप्लीट कर चुके हैं कि हमारे पास Quantitative Analysis नाम से पता चल रहा है क्वांटिटी, that means quantity से ही क्वांटिटी वर्ड आया है। तो यहाँ पर आपको क्या निकालनी है, स्पेसिफिकली क्या निकालनी है, क्वांटिटी ऑफ your sample. जब आप सैंपल में से डिटेक्शन करेंगे आयंस का, तो सबसे पहले आपको क्या करनी है, Qualitative Analysis करनी है। पहले आप क्वालिटी निकालेंगे, ठीक है, उसके बाद आप क्वांटिटी निकालेंगे। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ये नहीं सबसे पहले आप क्वालिटी निकाल क्वांटिटी निकालने लगे, अमाउंट निकालने कैसे लग सकते हैं, आपको पता ही नहीं है किसकी अमाउंट निकालनी है। तो सबसे पहले आप Qualitative Analysis करेंगे, उसके बाद आप क्वांटिटी। सबसे पहले आयंस निकालिए, कौन से आयंस उसमें प्रेजेंट है। जब आपको आयंस का पता चल जाएगा उसके बाद आप उनकी क्वांटिटी यानी उनकी अमाउंट निकालेंगे। क्वांटिटी को हम क्या बोलते हैं बेसिक लैंग्वेज में, अमाउंट, यानी आपको उन आयंस की, जो भी आयंस आपने डिटेक्ट किए हैं उन आयंस की आपको क्या निकालनी है, अमाउंट फाइंड आउट करनी है, उसको बोलते हैं Quantitative Analysis. ओके, जैसे मैं एक आपको सिंपल सा एग्जांपल दूँगी जिससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि अमाउंट का क्या डिफरेंस होता है। ओके, यहाँ पर मैं आपको एक छोटी सी बात बता रही हूँ। जैसे आप किसी शॉप पे चले जाते हैं, ओके, आप किसी शॉप पे चले गए, उस शॉप में जाके क्या होता है, देखो शॉप पे कोई बंदा चला जाता है, वहाँ पर क्या होता है, आपको दो बॉटल देगा वो। ओके, आपको दो बॉटल दिए हैं उसने, आपको लेना है मिल्क। ये कौन सी बोतल आपके पास, मिल्क की बोतल है। ये कौन सी बोतल आपके पास, मिल्क की बोतल आपके पास। थोड़ा सा देख लेना अपना, दोनों मिल्क की बोतल, ये है बोतल और ये हमारे पास बी बोतल है। दो बोतल आपको प्रोवाइड की गई है। इसने बोला है कि दोनों में आपके पास क्या है, मिल्क आपके पास है, दोनों में, दोनों में आपके पास क्या है, मिल्क है। तो आप क्या बोलोगे, सर जी प्लीज़ ऐसी बोतल दीजिए जिसमें अच्छी क्वालिटी है, that means जो सबसे प्योर मिल्क है मुझे तो वही चाहिए। अब हमें क्या पता कि कौन से वाला प्योर है, ए है या बी है, हमें तो क्या दिखाई देंगे, ये वाली बोतल भी हमें वाइट दिखाई देगी क्योंकि मिल्क का कलर क्या होता है, वाइट होता है, और ये भी हमें वाइट ही दिखाई देगी। तो इस तरह से हम कैसे डिस्टिंग्विश करेंगे कौन सा अच्छी क्वालिटी का मिल्क है, यानी किस मिल्क में अच्छी, मतलब किस मिल्क में ज़्यादा क्वांटिटी ऑफ मिल्क है। ये भी तो हो सकता है ना कि वाटर मिला के दे दे, आपको क्या पता। तो आपके लिए क्या है, दोनों ही बोतल आपके लिए सेम है, ए और बी आपके लिए क्या है, दोनों ही बोतल बिल्कुल सेम, आपको तो दोनों दिखाई देंगे, दोनों में मिल्क है आपके पास, ठीक है। तो आप किसी भी एक को ले लेंगे, आपको नहीं पता। अब देखो केमिस्ट्री का स्टूडेंट क्या करेगा, केमिस्ट्री का उठा के इन दोनों बोटल्स को लेके जाएगा केमिस्ट्री लैब में, ओके। तो वो क्या करेगा, दोनों बोटल्स को उठा के लेके जाएगा केमिस्ट्री लैब में, और केमिस्ट्री लैब में जाके करेगा क्या, Qualitative Analysis. क्वालिटी आपको पता ही है, क्वालिटी क्या है इसकी, मिल्क।
क्वालिटी क्या है इसकी? मिल्क। तो उसको ये तो पता चल गया कि इसमें क्या है, मिल्क है। दूसरा फैक्टर क्या लगाया गया, ये Quantitative Analysis, यानी सेकंड नंबर पे करेगा वो Quantitative Analysis। अब इसकी क्वांटिटी निकालनी है, that means concentration निकालनी है, यानी मिल्क की आपको क्या निकालनी है, अब इसमें कंसंट्रेशन निकालनी है, यानी वो बच्चा जाके क्या करेगा, कंसंट्रेशन निकालेगा। अब कंसंट्रेशन को निकालने के लिए वो क्या करेगा, देखो सिंपल सी बात है, वो एक्सपेरिमेंट्स लगाएगा। कंसंट्रेशन निकालने के लिए क्या लगाएगा, वो एक्सपेरिमेंट्स लगाएगा। तो उसको क्या पता चलता है, जब उसने एक्सपेरिमेंट लगाया तो उसको ये पता चलता है इसमें तो 50% वाटर प्रेजेंट है, इसमें क्या है 50% वाटर है, और ये क्या है आपका 100% मिल्क है, इसमें आपका 100% मिल्क है। तो उसको ये पता चल गया कि जो फर्स्ट वाली बॉटल है ना उसमें आधा पानी है, तो वो उस बॉटल को लेगा ही नहीं। केमिस्ट्री वाला स्टूडेंट तो जीत गया ना यहाँ पर। क्या किया उसने, फर्स्ट बॉटल को नहीं खरीदा, वो बहुत इंटेलिजेंट निकला। उसने केमिस्ट्री लैब में जाके उसने बोला मैं अभी पाँच मिनट में आता हूँ। केमिस्ट्री लैब में उसने एक्सपेरिमेंट किया और उसको पता चल गया कि फर्स्ट वाली बॉटल में जो है फिफ्टी परसेंट वाटर प्रेजेंट है, that means वो आधा पानी इसमें है, तो वो इस बॉटल को नहीं लेगा, वो लेगा सेकंड बॉटल, क्योंकि सेकंड बॉटल में क्या है आपके पास प्योर मिल्क है। सेकंड बॉटल में क्या है आपके पास प्योर मिल्क है, तो वो सेकंड बॉटल को खरीदेगा। ये तो कब पता चला, जब केमिस्ट्री लैब में एक्सपेरिमेंट किया। तो इसी को तो बोलते हैं Quantitative Analysis, यानी क्वांटिटी आपको देखनी है, मिल्क की क्वांटिटी कितनी है सैंपल में, तो यही तो होती है क्वांटिटेटिव, यानी आपको क्वांटिटी निकालनी है कि कितने अमाउंट में आपका मिल्क है, इसको तो बोलते हैं आप Quantitative Analysis। तो I think अब तो आपके पास क्लियर हो गई ये वाली बात कि क्वांटिटी का मीन्स क्या, आपको सिंपल क्वांटिटी निकालनी है।